Hello everyone, welcome to Technical Talk with Saquib Sir. आज के एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपको promote कर दिया गया बिना एग्ज़ाम्स के तो आपके result का क्या होगा। जैसा कि मैंने आपको पिछले एपिसोड में बताया था कि A.I.C.T.E ने यूजीसी के गाइडलाइंस पे ही गाइडलाइंस जारी की है कि एग्जामिनेशंस और रिजल्ट्स का क्या होगा। तो अगर आपने पिछला एपिसोड नहीं देखा है तो पहले आप जाके उसको देख सकते हैं मैंने चैनल पे, और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ उसमें से भी देख सकते हैं। आज हम लोग बात कर रहे हैं रिजल्ट्स के बारे में कि अगर Lockdown एक्सटेंड हो गया और आपको promote कर दिया जाता है तो आपके result का क्या होगा। तो जो भी यूजीसी का गाइडलाइन है उसमें साफ-साफ लिखा है कि अगर सिचुएशन कंट्रोल नहीं होता है, यानी सिचुएशन नॉर्मल नहीं होता है कोविड नाइन्टीन से, तो क्या होगा कि आपको promote कर दिया जाएगा और जो आपको result दिया जाएगा उस result में 50% मार्क्स जो है वो आपके इंटरनल असेसमेंट के बेसिस पे होगा। जो आपने इंटरनल एग्ज़ाम्स दिए हैं या जो आपने कॉपी जमा की है, जो आपने प्रैक्टिकल्स जमा किए हैं, प्रैक्टिकल किए, या जो कॉलेज आपको देख रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको 50% मार्क्स कॉलेज देगा इंटरनल असेसमेंट पे। और जो 50% मार्क्स है वो आपके प्रीवियस परफॉर्मेंस के बेसिस पे, यानी प्रीवियस सेमेस्टर में आपने कैसा परफॉर्मेंस किया उसके बेसिस पे 50% मार्क्स दिया जाएगा और इन दोनों को सम करके आपको promote कर दिया जाएगा अगले सेमेस्टर्स में। और इस सेमेस्टर का एग्ज़ाम नहीं होगा अगर कोविड नाइन्टीन से सिचुएशन नॉर्मल नहीं होता है। आप अगर रेड जोन्स में हैं तो चांसेस बहुत कम है कि आपके यहाँ सिचुएशंस कंट्रोल होगी जून जुलाई तक, इसलिए आपको promote करने के अलावा यूजीसी के पास और कोई रास्ता नहीं है, इसलिए आपको promote कर दिया जाएगा। बट आप अपने सेमेस्टर्स की तैयारी करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए और स्टडीज़ को रेगुलर रखिए। स्टडीज़ को बीच में ड्रॉप नहीं करेंगे इस वजह से कि एग्ज़ाम नहीं होगा। promote कर दिया जाए तो अच्छी बात है, बट आपको पढ़ते रहना है क्योंकि सेमेस्टर्स काफ़ी यूज़फुल्स होते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने कॉलेज मेट के साथ शेयर कीजिए। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में, जिसमें हम लोग बात करेंगे कि अगर आपका बैक पेपर है तो आपको promote किया जाएगा कि नहीं, और किया जाएगा तो किस बेसिस पे किया जाएगा। ये हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में बात करने वाले हैं, तो उस एपिसोड को भी देखिए और पिछले एपिसोड को भी जाके देखिए जिसमें हमने बताया पूरे यूजीसी के टर्म्स। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।